नमस्कार दोस्तों कैसे हो सभी दोस्तों आज की स्टूडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप SLS पेश्ट के माधियम से जो 70% पेश्ट होता है उसके माधियम से एक अच्छा हाई क्वालेटी वाला लिक्विड वह भी कम प्राइज में कैसे बना सकते हो भी बिना ब्लेंड मशिन के दोस्तों कई लोगों को यानि की जादा करके लोगों को यही लगता है कि अगर हम यूज करते तो हमें पहले उसको लिक्विड में बनाना बनेगा करना पड़ेगा 28% में बनाएंगे उसके बाद फिर आसानी से मिक्स कर सकेंगे तो भाई इसी चीज़ को आज की लिक्विड हो गया आप उसको बना सकोगे बीना ब्लेंडर मशिन के कैसे बना सकेंगे इस वीडियो में पूरा आपको देखना होगा आपको पूरी प्रोसेजर समझ में आ जाएगी मैं 15 लिटर का इस वीडियो में बैच बनाने वाला हूँ और मैं सभी से यही कहूंगा कि स्कीप करके केवल मेजरमेंट मत देखो पूरी की पूरी प्रोसेजर को ध्यान से देखना क्योंकि जादगर के लोग मुझे उसी वीडियो पे दुबारा से कोश्चन करते हैं जिसकी पूरी प्रोसेजर मैंने वीडियो में बता ही होई होती है तो पूरी प्रोसेजर देख दोस्तो एसलियस पेश्ट से लिक्विड बनाने करें फिलाल में डिश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश तो कुछ इस टैप का आपका गाड़ा लिक्विड बन जाएगा यह इसकी ठिकनेस देख लो बहुत ही कम प्राइस में यह रेडियो हो जाता है जितना आपका ऐसे लिक्विड से जो प्राइस बे रेडियो होता है उसे कम प्राइस बे रेडियो होगा क्योंकि इसमें जो प्रोसीजर होती है और उसके बाद जो इसकी quality आती है और बहुत ही अच्छी होती है मैंने इस पर स्पर्सनल एक्स्प्रिमेंट कर लिया है और बहुत लोगा ने इसके उपर एक्स्प्रिमेंट भी किया है लेकिन जो नए नए है SLEA स्पेस से नया स्टार्ट कर रहे हुने ये थोड़ा डिफिकल्ट लगता है तो उनके लिए इजी प्रोसेस कर रहा हूँ सबसे पहले पानी लिया हूँ मैं 15 लिटर का बेज बना रहा हूँ आप मेजरमेंट वीडियो में देख लीजिए पानी लिया हूँ ये पानी एसिड स्लरी और एससे लिया स्पेस्ट दोनों को मिक्स करके लिया वह जितना आप एसिड लए स्पेस्ट लेंगे उससे कि कि वो 70% वाला 28% में कन्वाट हो जाए तो खेल अभी फिलाल यह 1745 ग्राम यानि कि किलो 745 ग्राम पानी है इसमें मैं पहले लूंगा अब कैलकुलेशन भी कर सकते हैं तो अभी फिलाल मैंने यहां पर एसिड सलरी ले लिया है 230 ग्राम और इसी एसिड सलरी में यह जो पानी है इसी में एसलियस पेस्ट को डाल देना है तो फिलाल यह 70% वाला एसलियस पेस्ट है इसको भी इसी में डाल देंगे पहले जीरो कर लेता हूँ यह करना इसलिये जरूरी है कि इसमें जो एसिड सलरी के साथ जब यह घुलेगा तो यह इसीली डाइलूट हो जाएगा और इसकी कॉलिटी काफी अच्छी रहेगी मैजर्मेंट आप वीडियो में देख लीजेगा तो 567 ग्राम लिया हुआ है अब यह देख सकते है उपर इसमें एसलियेस दिख रहा है नीचे एसिड सलरी दिख रहा है अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देना है करीब 15-20 मिन तक आपको मिक्स करना है जब तक यह दोनों आपस में घुलना जाए और इसलिये स्पेश जो है वो डाइलूट ना हो जाए तब तक इसको मिक्स करते जाना है यह इसली डाइलूट हो जाएगा तो मैं आप लोगों का ज्यादा समय ने लूँगा मैं फिलाल इसको पॉश करता हूँ और मैं अच्छे से इसको मिक्स कर देता हूँ आपको इसको मिक्स करते जाना है आराम अराम से और अच्छी तरीके से मिक्स करते जाना यह पूरी तरीके से घुल जाएगा हाँ कुछ इसमें थोड़े थोड़े गठे जैसे रह जाएंगे लेकिन वो जब हम इसको कास्टिक से नूटिलाइस करेंगे तब यह पूरा डाइलूट हो जाएगा और बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि यह पेश्ट के माध्यम से बनाया हुआ है यह बिल्कुल एसे लिएस लिक्विड से बनाया हुआ है इसा ही बन जाएगा और साथ ही इसकी कॉलिटी भी बहुत अच्छी आएगी तो इसको मैं थोड़ा मिक्स कर लेता हूँ तब तक के लि भंटा मैंने इसको दे जाए था ठंडा होने के लिए भी इसमें अब देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा एसे लिएस पेस्ट है यह अभी इसको न्यूटिलाइस करने की बारी है अब इसमें मैं डालूंगा कास्टिक सोडा की लाई जिससे यह पूरा न्यूटिलाइस हो जा कि यह काश्टिक सोडा की लाइब मैंने एड़ कर दिये इसमें अब इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स जिससे यह न्यूटिलाइज भी हो जाएगा हलका सा हीट भी होगा यह यह आप लोगों को पता ही होगा काश्टिक सोडा जब एसे लरी के साथ रियक करता है तो यह हीट होता है और यह पूरी तरीक से न्यूटिलाइज हो जाएगा और जैसे यह हीट होगा उसके बाद यह एसे लिए जो इसमें है वो पूरा डाइलूट हो जाएगा इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स इसको मैं कर रहा हो मिक्स यह सारी प्रोसीजर आपको कंप्लिटली अच् जिससे अपका प्रोड़क अच्छा बने यह काफी गाढ़ा होते जा रहा है मुझे मिक्स करने में भी थोड़ी दिक्कत हो रही है यह प्रोसीजर पूरी कर लो और इसको न्यूटिलाइज कर दिया है मैंने और इसको अच्छे से मिक्स कर देता हूँ और फिर इसको खांड़ी मिक्स करें के लिए धुझे यह यह फली तो अब इसको थंड़ और छोड़ देते तो उनीयथिति हैं यह उन्यूटिलाइजेशन की प्रोसेस कम्प्लीट हो जाती है उसके वाद अभी मेरा पंदव बैचमन बना रहा हूँ तो मैंने इसमें बारा लिटर पान यह पूरा complete हो चुका है, ठंडा भी हो गया है, आपको जब तक यह ठंडा हो जाए, जब यह पूरा ठंडा हो जाए, इसके बाद फिर आपको आगी की procedure करनी है, तो इसको पूरा इसके अंदर add कर देंगे, पूरा निकाल लेता हुए, यह देख सकते हो, जो पहले 12 किलो था, वो 14 किलो 700 ग्राम उच्चुका है, और इसमें मैंने पूरा निकाल लिया है, अब इसको अच्छे से mix करके, फिर छोड़ देंगे, 2-3 गंटा, इसके बाद फिर इसमें आगे की procedure करेंगे, लेकिन इसको छोड़ने से पहले एक procedure और कर लेनी है, वो है CAPB की, फिलाल इस मशिन को zero किर दिया है, और इसमें CAPB add करूँगा, CAPB add करने के बाद, आपको 75 ग्राम तक CAPB लेना है, उसके बाद फिर इसको mix करके, छोड़ देना है 3-4 गंटा, तो अब 75 ग्राम CAPB लेके, इसको करेंगे अच्छे से mix, 3-4 गंटा फिर इसको छोड़ देंगे, उसके बाद फिर आगे की procedure करेंगे, तो यहाँ तक की process तो हमने कर ली थी, अब बारी है इसको गाड़ा करने की, यह बिल्कुल पानी जैसा है, तो अब इसको गाड़ा करेंगे, इसके लिए simple है भाई, नमक यूज़ करेंगे हम, और आवशक्ता की अनुसार, इसमें नमक डालते जाएंगे, और इसको mix करते जाएंगे, जिससे यह गाड़ा हो जाएगा, तो यह वीडियो की प्रोसीजर, अब यह गाड़ा हो जाएगे, उसके बाद जैसा कि आप लोगों को पता ही है, उसको 8-10 गंटे के लिए छोड़ देना होता है, ट्रांसफरंसी के लिए, उसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे color और perfume, फिलाल तो मैं इसको गाड़ा करूँ आपका एरिया में जो भी आता रहेगा उसके हिसाब से, इसमें नमक आप ले सकते हैं, कई एरिया में पानी गाड़ा होता है, TDS जादा होता है, तो नमक की मातरा कम भी लग सकती है, अगर पानी में TDS की मातरा कम है, तो नमक की मातरा जादा भी लग सकती है, तो इतनी प्र इसको छोड़ देना है ट्रांस्परंसी के लिए 10-12 गंटा जब यह पूरी तरीके से ट्रांस्परंट हो जाए उसके बाद फिर आपको पानी में कलर और परफ्यूम लेना है और इस प्रोड़क्ट में डाल देना है तो आपका यह प्रोड़क्ट कंप्लिट रेडी हो अब इस तरीके से एसलियस पेस्ट के द्वारा लिकुड बना से और हाँ एक और बात जब यह आपका लिकुड गाड़ा हो जाए बेसिकली हम जो लिकुड बनाते हैं उसको गाड़ा कर देने के बाद धक्के रख देते प्रांस्परंसी के लिए एसलियस पेस्ट से जो हवा में भी रियेक्ट करता है हमारे हवा में जो अक्सीजन होता है उसके साथ रियेक्ट करता है और प्रोड़क्त की जो ठीकनेस होती है इसको भी बढ़ाने का काम करता है तो इससे आपके प्रोड़क्त में ठीकनेस और भी जादा बढ़ जाएगी मतलब यह नहीं कह सकता कि भाई लिक्विड है तो पुरा जेल बन जाएगा ऐसा नहीं है क्योंकि कई लोग फिर मुझे इसी बारे में बोलेंगे कि सर आपने बोला था थिकनेस बढ़ जाएगी लेकिन थिकनेस में तो कोई डिफरेंस नहीं आया यह डिपेंड करता है लेकिन जहां तक मेरा एक्सपरियेंस रहा है इसके आधार पर तो भाई जो लिक्विड होता है उसकी जितनी वेस्कोसिटी पहले होती है उससे थोड़ी सी वेस्कोसिटी बढ़ जाती है मतलब ऐसे लिएस पेज़ भी थोड़ा वोत रियक करने लगता है तापके प्रोड़क में थिकनेस हलकी सी बढ़ जाएगी आप इसको खुला रखी है ट्रांसपरंसी के लिए जब आप रखेंगे तो इसको ढखके नहीं रखना है खुला रख देना है तो प्रोसीजर पू और अगर किसी को रो मैट्रियल पर्चेस करना हो पर्टेक कर सकता है पर मिला भूप पर्चेस करनी हो तो भी प्रोसीजर सिखावाँगा जिन लोगों को वीडियो देख के भी थोड़ी बहुत आईडिया नहीं आ रही है उन सभी को पूरी गाईडिलान्स भी मिलेगी इसके लिए दिये वे नमबर पर आप मुझे वाटसअप कर सकते है ज़रूरत प्रड़त आप खौल भी कर सकते है और इसके अलावा मैंने और भी बहुत सारे वीडियो अपलोड किये हुए कई लोग मुझे जो लेटेस वीडियो देखते हैं उसके बाद सीधा कॉंटेक्ट क करते कि यह दूसरा प्रोड़क कोई भी हो उसका फॉर्मिलेशन चीए तो उनसे भी यही चीज बोलूंगा कि आप एक बार मेरे चैनल की वीडियो लिस्ट को आप एक बार चेक आउट किजिए मैंने बहुत सारे फॉर्मिलेशन भी दिये हुए है केमिकल इंफॉमेशन भी में ने दी है कि आप कुणसे कुणसे केमिकल को किस तरीके से यूज कर सकते है आला कि फिलल थोड़ा बीजी हूँ इस वेज़े से मैं वीडियो नहीं ला पा रहा हूँ और अभी जादा करके लोग ऐसे लिए स्पेस से प्रोड़क बना रहा चाते है इसमें बेनिफिट यह हो रहता है कि ट्रांस्पोर्टेशन सस्ता बढ़ता है और प्लस कॉलिटी भी काफी अच्छी आती है दोनों चीजों का बेनिफिट है जो आप लिक्विड से बनाने लगे लेकिन में दिक्कत होती है ब्लेंडर मशिन की अभी बड़ा बेच बनाना है तो ब्लेंडर मशिन की ज़रूरत पड़ेगी ब्लेंडर मशिन को कैसे पर्चेस करे तो वह सारी चीज़े अगर नहीं करनी है क्योंकि अगर आप SLEAS पेस्ट को ब्लेंडर मशिन से करते तो SLS paste में पानी डालके उसको blender करके आपको air pack करके रखना होगा जब तक वो पुरा air pack bottle में जो भरा हुआ रहेगा वो पुरा transferant SLS liquid नहीं हो जाता तब तक आप उसको use नहीं कर सकते और वो चीज़ नहीं ही देनी है आपको उतना time consume नहीं करना है तो आप इस method से आसानी से liquid बना सकेंगे उतना ही time लगेगा जितना आपका SLS liquid के द्वारा product बनाने में लगता है और काफी अच्छा product बन जाएगा अभी इसमें थिकनेस है यह थिकनेस में और भी इसमें बड़ोती हो जाएगी और जब यह पूरा 10 से 12 घंटे छोड़ने के बाद पूरा transparent हो जाए उसके बाद फिर बारी आएगी कलर और पर्फ्यूम की तो वीडियो को यहां तक आपने अगर पूरा देखा है तो आशा करता हूँ आपको पूरी procedure समझ में आ गई रेगी अगर नहीं आई है आपने skip किया हुआ है कोई confusion दे दी है तो आप एक बार दुबारा से देखिए पूरी procedure को मैंने पर डीटेल में बताया हुआ है ताकि आपको दिक्कत ना आये product बनाने में ताकि आपको दिक्कत ना आये product बनाने में ताकि यूद्ध